So hello friends, welcome to the video. आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करने वाले हैं LRDI से, जिसका नाम है routes and networks. ये बहुत सिंपल टॉपिक होता है और बहुत बढ़िया सेट्स होते हैं, मतलब अगर ये आए तो I strongly recommend इन्हें सॉल्व करिएगा क्योंकि आराम से हो जाते हैं। आपको बस देखो इसमें क्या होता है, बहुत सारी सिटीज़, फ्यूल स्टेशंस, पाइपलाइंस वगैरह होती है। Basically they are interconnected to form a route, ठीक, मतलब टू फॉर्म अ नेटवर्क जिसमें बहुत सारे रूट्स होते हैं आपके। अब यहाँ पर आपको बस रूल्स ध्यान रखने की मूवमेंट किस तरह से होना है और ऑब्जेक्टिव क्या है आपका, कि उस नेटवर्क में जो बहुत सारे रूट्स हैं उसमें क्या ऑब्जेक्टिव है कि आपको कॉस्ट मिनिमाइज करनी है, मैक्सिमाइज करनी है, या कुछ एक्स्ट्रा कंडीशन तो नहीं कि भाई ये स्टेशन बंद पड़े हैं। बस वो ध्यान रखिए, ऑब्जेक्टिव ध्यान में रखिए, आपका आंसर आराम से आ जाता है। समस्या सिर्फ एक होती है यहाँ पे जो हम प्रॉब्लम फेस करते हैं, कई बार जो हमारा नेटवर्क बनता है इसमें बहुत सारे रूट्स होते हैं, उन सारे रूट्स को टेबुलर फॉर्म में या टेबल फॉर्म में दिया रहता है अलग अलग से, कि भाई ए से बी का प्राइस इतना है, डिस्टेंस इतना है, इस तरह से। तो टेबल थोड़ी लेंदी अपीयर होती है उस रूट को समझने के लिए, पर होता बहुत सिंपल है क्योंकि उस रूट की टेबल में जितनी सारी एंट्रीज होंगी उसमें काम की एंट्रीज, रिलेवेंट एंट्रीज, जो एक्सट्रीम केसेस बनते हैं वो काफी कम होते हैं। तो बस आपको डेटा स्किम करना आना चाहिए कि भाई इस बड़ी सी टेबल में हमारे काम की एंट्री कौन सी है, वो पेयर आपने सही से निकाल दिया तो आपका आंसर बड़े आराम से आ जाता है। ठीक है, चलिए तो आज एक cat 2007 का बेहतरीन सेट लिया, बहुत ही रिलेवेंट और बहुत बढ़िया सेट है इस चैप्टर को समझने के लिए। ठीक है, बहुत बढ़िया सेट है जो हम सॉल्व करेंगे। आ, कुछ दो तीन स्लाइड है, अगर आप पहले ट्राई करना चाहते हैं तो उन स्लाइड को मैं आपको एक बार थ्रू कर दूं ताकि आप स्क्रीनशॉट लेके ट्राई कर लो, फिर आप सोल्यूशन देखना। ये रहा पहला instructions, this is that routes वाली टेबल, ले लो स्क्रीनशॉट। इसको थोड़ा छोटा करना पड़ेगा। पांच सवाल है, पहले तीन सवाल ये रहे, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और ये रहे दो सवाल और, टोटल पांच सवाल। तो five questions and the instructions, take the screenshot, give it a try. हम आगे सॉल्व कर रहे हैं अभी, अप्रोच ध्यान से देखिएगा। चलिए, तो cat 2007 का बहुत बेहतरीन यूजफुल, इससे अच्छी तरह से प्रोसेस routes and network का समझाया जा सकता है। तो एक लो कॉस्ट एयरलाइन है जो टेन इंडियन सिटीज को ज्वाइन करती है ए से जे, ठीक है, और इस टेबल में between two pairs of airport distance दे रखा है और करस्पॉन्डिंग जो प्राइस होती है जो कंपनी चार्ज करती है वो हमें देके रखा है। ठीक है, travel is permitted only from departure to arrival airport, मतलब जो दो पेयर दे रखे हैं उनके बीच में डिस्टेंस और ट्रैवलिंग अलाउड है। कस्टमर जो भी रूट लेगा ऐसा कभी नहीं लेगा जिसमें more than two intermediate airport, मतलब दो ब्रेक ले सकता है मैक्सिमम, उससे ज्यादा वो ब्रेक्स नहीं लेगा। तो that is how you will decide the origin and the destination point. Table ये रही जो मेन कहानी होगी। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको जाना है ए से जी, तो आप पहले ए से एफ जा सकते हो और फिर आप एफ से जी जा सकते हो। ये तो उस पर्टिकुलर में डिस्टेंस कितना हो जाएगा, दिस प्लस दिस, और प्राइस के लिए आप इसको ऐड कर दो। टेबल बहुत सिंपल सी, इंटरप्रेट करना बहुत सिंपल है इसको। इसी तरह से सारे पेयर दे रखे हैं, ए स्टार्टिंग वाले ये रहे, बी वाले, सी वाले, D E F G H I, इस तरह से, और अराइवल वाले सारे यहाँ दे सकते हैं, आप पेयरिंग आराम से कर सकते हो। तो टेबल समझ में आ गई, रूल समझ में आ गया फ्रेंड्स, 90% काम तो हो गया। अब बस कंस्ट्रेंट्स और ऑब्जेक्टिव सवालों में देखना है, फिर टेबल में वापस आ जाएंगे, आराम से काम बन जाएगा। चलो सवाल देखते हैं। पहला सवाल, what is the lowest possible fare in rupees from A to J. A से जे जाना है, लोएस्ट पॉसिबल फेयर हमको देखना है। अब देखो इसमें पेयरिंग तो करनी पड़ेगी अपन को, तो एक काम करो, जहां पे ए से बी लोएस्ट है वो देख लो, सॉरी ए से इंटरमीडिएट, मुझे बी, बी है ना इसमें, हाँ ये बी आ रहा है लोएस्ट, एक तो ये देख लिया, ठीक। तो ए से बी इज 670 और बी से जाते हैं जे, कहाँ गया, हाँ ये बी से जे जाओगे 2275, ये थोड़ा बड़ा वैल्यू आ गई। इसको आंसर क्लेम करने से पहले ये भी देख लो कि जे तक लोएस्ट कौन सा बन रहा है। आ, ये दिख रहा है 425, जहां पे आप एच से जा रहे हो, और ए से एच का भी देख लो फिर एक बार 1850, ये थोड़ा बड़ा आ गया, दोनों को सॉल्व कर लो। ये कितना टू नाइन समथिंग, अगर 2900 समथिंग, ये कितना आ रहा है 2275, ये उससे तो कम ही आ रहा है। तो देखा आपने, हमने डायरेक्टली इस लोएस्ट वाली से इन्फ्लुएंस नहीं हुए, हमने फिर भी कोशिश करी कि उधर कहीं लोएस्ट पॉइंट, क्योंकि पेयर वाइज सम लोएस्ट होना चाहिए। 2275 आ गया, एक बार ऑप्शन देख लें, लोएस्ट वाला मैच कर गया, लोएस्ट वाला मैच कर गया, फिर तो आपको टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। चाहो तो आप देखो, अब एक बात समझना, कोई और भी पेयर आपको देखना है कि इससे करीब तो नहीं आ रहा, उसकी टेस्टिंग बहुत सिंपल है, just add the two values और देख लो आप। मैंने इसको पूरा ऐड भी नहीं किया, अंदाजा सा देख लिया कितना आएगा, उससे कम आ गया, ये आंसर आ गया। And once your answer matches with the lowest value, हो सकता है कई बार, जरूरी नहीं कि सीधे लोएस्ट मत मार्क कर देना, कई बार सवाल में होता है कि लोएस्ट ना हो, हो भी सकता है नहीं, तो आप तो बस पेयर निकालो, मैच करके तो आंसर मार्क कर देना, ठीक है। एक दो पेयर और ट्राई करने कर सकते हो, पर आराम से आ चुका है तो और टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपको, बस सिंपल। तो देखा आपने, टेबल बड़ी सी, हमारे काम की चीज बहुत नहीं है, तो वो कनेक्शन ठीक से बनाना, थोड़ा अप्रोक्सीमेशन भी कर सकते हो कि कौन सा पेयर उठाया जाए यहाँ पे, सीधे ये बी वाले से इन्फ्लुएंस नहीं होना है, वरना आंसर गलत हो सकता है। हो सकता है ये लोएस्ट आता पर आया नहीं, हमारा लोएस्ट ए से एच और एच से जे आया। अगले सवाल पे चलते हैं, यहां पर भी ए से जे की बात हो रही है। The company plans to introduce a direct flight between A to J. Market research indicate करता है कि all the existing passengers will use the direct flight if it is priced 5% below the minimum price that they pay at present. तो कंपनी को कितना चार्ज रखना चाहिए? जो अभी तक का लोएस्ट प्राइस है ए से जे का, उससे 5% कम रखोगे डायरेक्ट फ्लाइट के तो, तो लोग उसमें ट्रैवल करेंगे। तो कितना रखना चाहिए? लोएस्ट प्राइस तो आई चुकी है आपकी, टू टू सेवन फाइव, बस बढ़िया। अब पांच परसेंट कम मतलब इसका नाइन्टी फाइव परसेंट चार्ज आप रख सकते हो, तो कर दो मल्टीप्लाई, खत्म बात। पॉइंट नाइन फाइव से कर रहा हूं क्योंकि नाइन्टी फाइव मतलब नाइन्टी फाइव बाय हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर रहे हो, पॉइंट नाइन फाइव। चलो मल्टीप्लाई करते हैं। Five into five is twenty five, seven into five is thirty five और ये सेवन हो जाएगा। फाइव इंटू टू इज टेन और ये थर्टीन हो गया। फाइव इंटू टू इज टेन और ये इलेवन हो गया। नाइन से भी कर दो, nine into five is forty five, nine into seven is sixty three और ये सिक्सटी सेवन हो गया। नाइन इंटू इज एटीन और ये फोर आ जाएगा, nine into is eighteen, nineteen, twenty, ये आ गया। ऐड कर दो, फाइव, ये टू आ गया, four, eleven, six, two one six one point two five, मतलब टू वन सिक्स वन के आसपास हमारी यहाँ पे वो पाँच परसेंट कम करके आ रहा है। ऑप्शन में है, हाँ ये रहा टू वन सिक्स वन, अप्रॉक्सीमेटली बोला है और बिल्कुल मैच कर गया। ये भी आंसर बड़े आराम से आ गया, है सिंपल मामला। देख रहे हो आप, क्वेश्चन भी कितना लेंदी करा और परसेंटेज को भी उसने इंक्लूड किया, पर अपने को टेंशन नहीं, आराम से आंसर आ गया। ठीक, इसलिए पैनिक, देखो पैनिक के लिए बड़े डरने की बातें हैं कि you know, अ, सवाल इसमें ज़्यादा है या डेटा थोड़ा टेबल बड़ी लग रही है, ठीक है। And there are five option, क्योंकि पहले कैट में आते थे, अब तो खैर चार ही ऑप्शन रहते हैं। अगले सवाल पे चलते हैं। C D H airports are close due to security reason, समझ गए आप? अब आप सी डी और एच से ट्रांजिट नहीं ले सकते। मिनिमम प्राइस निकालनी है ए से जे की। फ्रेंड्स आंसर टू टू सेवन फाइव तो नहीं होगा ना, क्योंकि वो क्या आ रहा था, वाया एच आ रहा था, वो एयरपोर्ट बंद हो गया आपका। उसके बिना अब कौन सा लोएस्ट होगा निकाल लेते हैं, अपने को आंसर निकालना तो पता ही है ना। तो पहले तो ये सब चीजें गायब कर दो आप, ये सारा यूज हो चुका है, ठीक है। चलिए तो सी डी एच यहाँ पे देख लो आप, ये एच वाला मना कर दिया जे तक पहुंचने के लिए, डी वाला भी मना कर दिया, सी से तो आप एच तक पहुंच ही नहीं पा रहे हो क्योंकि ये सी के स्टेशन में यहाँ पे एच दिख नहीं रहा है। चलो बढ़िया बात है, तो आप एच के थ्रू तो नहीं जा सकते। अब एक तो बी से जा सकते हो आप, ये बी वाला तो आपने काम कर ही दिया यहाँ पे। और कैसे एच जे तक पहुंच सकते हो? एफ से पहुंच सकते हो, एफ वाला देखते हैं एक बार, और जी से पहुंच सकते हैं, ठीक है। तो एक बार एफ वाला देख लो, ए से एफ है आपका सेवनटीन हंड्रेड और एफ से जे कितना है वन वन फाइव जीरो, ओके। और एक बार जी का भी देख लें, ए से जी है टू फोर फाइव जीरो, तो काफी बड़ी वैल्यू आ गई। और जी से जे कितना है एट नाइन्टी, एट नाइन्टी। अब देखो फ्रेंड्स, ये वैल्यू तो इससे भी बड़ी आ गई वाया बी वाले से, तो इसको तो हटा ही दो आप। आप बस देख लो वाया एफ वाली बी से ज्यादा या कम है, कम है तो ये आंसर बोल देंगे, वरना उसे आंसर बोल देंगे। दिस इज टू एट फाइव जीरो और ये टू नाइन समथिंग आ रहा था, ये कम हो गया, वाया एफ कम हो गया, आंसर बन गया। तो पेयर जो बनता है उसे कंपैरिजन भी कितना सिंपल है, आप देख सकते हैं। टू एट फाइव जीरो दिख रहा है आंसर में क्या, ये रहा, बन गया आंसर। तो देख रहा हूँ पेयर सिलेक्शन कितना सिंपल है यहाँ पे। टेबल बड़ी सी है जो कई बार डर क्रिएट करती है, पर हमारे काम की चीजें तो कम सी हैं। और एक बार क्वेश्चन में आप घुस भी गए तो रिदम देखो आप कितना आराम से आप चेक कर पा रहे हो, because now you are through with the process कि यार अपने को कैसे कैसे पेयर देखना है। तो सेट में आगे बढ़ते वक्त ना क्वेश्चन थोड़े और कॉम्प्लेक्स हो सकते हैं, यहाँ पे तो नहीं हो रहे, पर अगर होते भी हैं पर हमारी रिदम और बेटर हो जाती है। दो सवाल और हैं, देखते क्या कहानी है। If the price includes a margin of 10% over the total cost that the company incurs, what is the minimum cost per kilometer that the company incurs in flying from A to J? तो ये प्राइस दे रखी है, ये कॉस्ट से 10% ऊपर है, तो आपको मिनिमम कॉस्ट निकालनी है पर किलोमीटर, वो प्राइस दे रखी है, ठीक है। जैसे कॉस्ट ये है 10% ऊपर, मतलब 10% ज्यादा का फैक्टर 1.1 होता है, तो ये प्राइस आ गई। अब आपको टेबल में प्राइस दे रखी चाहिए कॉस्ट, तो कोई नहीं, प्राइस वैल्यू को 1.1 से डिवाइड कर देना, सिंपल सी बात है, ठीक है। अब आपकी लोएस्ट कॉस्ट कौन सी आ रही थी फ्रेंड्स, ये आ रही थी। अब तो एच दोबारा अलाउड है ना आपको, तो लोएस्ट प्राइस आपकी आ रही थी ये। अब भाई जिसकी प्राइस कम है कॉस्ट भी उसी कम होगी, तो आपने 1.1 से डिवाइड कर दिया, ये लोएस्ट कॉस्ट आ गई। डिस्टेंस कितना निकाल लें एक बार, डिस्टेंस ए से एच और एच से जे, ये रहा। तो 2350 मतलब 1950 में 400 ऐड कर दो, 2350 आप डिवाइड कर दो। एक बार इसका आंसर निकाल लें। तो एक छोटा सा काम करते हैं भाई, डेसिमल से हटा के ये 235 इंटू ग्यारह हो जाएगा, तो ये आपने मल्टीप्लाई कर दिया, सॉरी, तो 2585 हो गया। तो, अ, इसको हटा के 2585 लिख दो आप, 2585, थोड़ा अप्रॉक्सीमेट करोगे तो 22.25 निकाल दो ना आप, कितना हो जाएगा। देखो अगर आप 25 में 8 मल्टीप्लाई करते हो, ठीक है, 8 मल्टीप्लाई करते हो तो कितना आंसर आता है 200, ठीक है। या बेसिकली आप देखो डिवाइड करने पर 0 आएगा, फिर पॉइंट आएगा, तो यहाँ पे 0 कैरी फॉरवर्ड होगा, ठीक। तो 200 बनता है 8 पे, ठीक, और 9 पे बनता है 225, उन दोनों के बीच में मतलब अराउंड 0.87 0.88 के आसपास वैल्यू आ रही है, सिंपल दिख रहा है यहाँ पे। और ऑप्शन अगर आप देखोगे इससे क्लोजेस्ट कुछ भी नहीं है, इसी के आसपास वैल्यू आ रही है। तो इसमें पूरा सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। आप बताओ भाई अपनी वैल्यू 0.87 0.8 के आसपास दिख रही आती है, उसके पास कुछ भी नहीं है यहाँ पे, कर दिया मार्क, तो पूरा एग्जैक्ट क्यों निकालना है इसमें, टेंशन खत्म, ठीक। अब यहाँ पे दिमाग में एक छोटी सी बात और आ सकती है कि सर ऊपर आपने लोएस्ट कॉस्ट ले ली, बात समझ में आ जाती है, तो एक तो प्राइस को कॉस्ट में कन्वर्ट करना है, जिसकी प्राइस लोएस्ट उसी कॉस्ट लोएस्ट, पर आपको तो कॉस्ट पर किलोमीटर चाहिए ना, तो हो सकता है किसी और पेयर के लिए ज्यादा आती, चेक कर सकते हैं, वो प्रॉब्लम नहीं आ रही यहाँ पे। क्यों नहीं आ रही, इधर देखो, देखो अगला पॉसिबल वो बी वाला हमने चेक किया था, कितना था, ये 5 है, 7 टू 14 है, और ये कितना है eight nine two nine four five. Via B ये रही आपकी वैल्यू। अब एक बार इसमें देखते हैं कि डिस्टेंस कितना है, ए से बी और बी से जे कहाँ गया, ये रहा, तो 2860, तो 2945 कर दिया आपने, 2860 कर दिया आपने, ठीक है। अब 1.1 से, एक सेकेंड, 1.1 से अब एक सिंपल सा काम मैं कैलकुलेट करके देखो, तब कैलकुलेटर नहीं होता था, अब तो कैट में है आपके पास, इसको सॉल्व कर लेते हैं एक बार। वैसे तो मल्टीप्लाई भी अभी पिछले वाले में क्या था ना, इसमें भी आराम से कर सकते हो। तो 2945 डिवाइडेड बाय 1.1 कर दिया पहले, और इसको डिवाइड कर दो 2860 से, आंसर आ रहा है 0.94 के आसपास, ठीक है। पिछला वाला भी कैलकुलेटर से निकाल सकते थे और इसको भी बिना कैलकुलेटर के निकाल सकते हो, ठीक है। पर मैं आपको बता रहा हूं और भी एक दो केसेस ट्राई करने हैं, पर लोएस्ट यहीं पे बनेगा अपना, 0.88 is the answer, ठीक है। तो अब तब तो कैलकुलेटर था नहीं, तो अपन ने वैल्यू वैसे निकाली, इसकी भी उसके बिना निकाल सकते थे, पर विद कैलकुलेटर भी आप आराम से चेक कर सकते हैं, तो अपना काम बन गया, ठीक। तो हाँ, एक दो केस और ट्राई करना बिल्कुल बढ़िया रहता है कि कहीं ऐसा नहीं किसी केस में नीचे का डिस्टेंस कुछ ज्यादा आ जाए, तो हो सकता है पर कॉस्ट, पर किलोमीटर कॉस्ट और कम हो जाए, तो हमने ट्राई कर ली, नहीं बन रही बात, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स लास्ट क्वेश्चन एक बार और देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 5 जो है, ठीक है। तो if the price includes a margin of 15% over the total cost which the company incurs, तो हमें which of the following is the distance to be covered such that हमारी ए से जे में जो है कॉस्ट मिनिमाइज हो जाए। अब ध्यान रखिए फ्रेंड्स, जहां प्राइस मिनिमाइज हो रही है वहीं पे कॉस्ट मिनिमाइज होती है आपकी, आपको अच्छी तरह पता है, ठीक है। और हमारी मिनिमम क्या आ चुकी है प्राइस 2275। कैसे आई थी, हम ए से एच जा रहे थे और एच से जे जा रहे थे, तो अगर प्राइस मिनिमम है तो कॉस्ट भी यहां मिनिमम होगी, ठीक। तो हमें यहां पे वो कॉस्ट नहीं पूछी है, हमें उस मिनिमम कॉस्ट का डिस्टेंस कवर्ड पूछना है। तो बस ए से एच और एच से जे का डिस्टेंस निकाल लो। ये रही टेबल आपकी, ए से एच का डिस्टेंस है ये 1950 और एच से जे कहां चला गया, ये रहा 400, ऐड कर दो 2350 पे आपका आंसर बन जाएगा। तो ध्यान रखना प्लीज, यहां पे कॉस्ट मत मार्क कर देना या प्राइस मत मार्क कर देना, आपको डिस्टेंस मार्क करना है 2350 किलोमीटर आंसर आ गया, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये था सेट यहाँ पे routes and networks का। अभी देख लो, खुद देख लो आप यहाँ पे कितनी बड़ी टेबल थी सारे रूट्स को बताने के लिए, पर अल्टीमेटली कैलकुलेशंस इनमें से कुछ सेलेक्टिव रूट्स के लिए कुछ पर्टिकुलर एंट्री, बाकी तो कभी काम ही नहीं आई हमारी, ठीक है। और केस ट्रायल भी बहुत सारे केस ट्रायल तो यहाँ पे होते नहीं है, इसलिए ये चैप्टर देखने में लेंदी जरूर टेबल लगती है, पर आसान कितना होता है, इसलिए एक्चुअल कैट का सेट मैंने करवाया, आपको आपने खुद ही देख लिया कितना सिंपल होता है। तो इसकी, इसके डेटा से मत डरना और पर्टिकुलर पेयर ठीक से कंपेयर करना सीख जाना, और कंपैरिजन में कैलकुलेशन कितने सिंपल है आपके सामने। तो it is just about as we say interpretation of data, बाकी सवाल बहुत सिंपल है, ठीक है फ्रेंड्स। तो बस thank you so much, कहानी समझ में आई हो तो हम और भी अब LRD के सेट्स करेंगे, उसमें मतलब कुछ काफी जरूरी सेट में सर्च कर रहा हूँ आपके लिए कि बढ़िया you know approach समझ में आए और कॉन्सेप्ट और बढ़िया हो, ठीक। अगर ये बात समझ में आ गई हो, आपके रूट से रूट से नेटवर्क में थोड़ी क्लैरिटी बढ़ गई हो, तो कमेंट करना कैसा रहा, ऑनेस्ट फीडबैक्स और वीडियो लाइक कर देना।
ठीक। और एग्जाम में let us hope ही आए चैप्टर किसी भी एग्जाम में बढ़िया है, सेट को लेना चाहिए, ठीक, तो काम बढ़िया हो जाएगा। और चैनल सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, आपके कमेंट्स का वेट रहेगा। ध्यान रखिए, take care, have a nice day.